उत्तर प्रदेश चुनाव के लिए BJP ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। कॉलेज जाने वाली मेधावी लड़कियों को फ्री में स्कूटी और महिलाओं को होली और दिवाली में दो एलपीजी सिलेंडर मुफ्त देने की बात कही गई। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए युवाओं को फ्री में कोचिंग का भी वादा किया गया है। साल 2017 की तुलना में BJP का manifesto जो है वो बहुत, मतलब उसमें बहुत कुछ बदला है। चलिए जानते हैं कि manifesto की 10 बड़ी बातें क्या रही। पहला, साल 2017 में BJP के संकल्प पत्र में yogi adityanath का चेहरा नहीं था, बल्कि pm modi और amit shah थे। उनके अलावा कवर इमेज पे राजनाथ सिंह, कलराज मिश्र, केशव प्रसाद मौर्य और उमा भारती थी। लेकिन अब की बार सबकी तस्वीर गायब है। jp nadda, स्वतंत्र देव सिंह, केशव प्रसाद मौर्य को आखिरी पन्ने पर जगह दी गई है। दूसरी बात जो है खास वो ये है कि साल 2017 में BJP का संकल्प पत्र 24 पन्नों का था, जिसमें 10 महत्वपूर्ण विषयों को रखा गया था। लेकिन अब की बार संकल्प पत्र सिर्फ 12 पन्नों का ही है। हालांकि इस बार भी संकल्प पत्र में 10 विषयों को ही रखा गया है। तीसरी जो इंपॉर्टेंट बात है वो है कि महिलाओं के लिए मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के अंतर्गत वित्तीय सहायता को पंद्रह हजार रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपए तक किया जाएगा। विधवा एवं निराश्रित महिलाओं के लिए पेंशन को बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपए प्रति माह किया जाएगा। स्वयं सहायता समूह में काम करने वाली लगभग एक करोड़ महिलाओं को आत्मनिर्भर एसएचजी क्रेडिट कार्ड के जरिए एक लाख रुपए तक का ऋण न्यूनतम दर पर देने का वादा किया गया है इस manifesto में। manifesto में आगे है, कॉलेज जाने वाली मेधावी छात्राओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए रानी लक्ष्मीबाई योजना के अंतर्गत मुफ्त स्कूटी दी जाएगी। साठ साल से अधिक उम्र की महिलाओं के लिए सार्वजनिक परिवहन में मुफ्त यात्रा की व्यवस्था की जाएगी। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के सभी लाभार्थियों को होली और दिवाली पर दो मुफ्त एलपीजी सिलेंडर दिए जाएंगे। पांचवी जो अहम बात है manifesto की वो है कि अगले पांच साल में सभी किसानों को सिंचाई के लिए मुफ्त बिजली दी जाएगी। पांच सालों में एमएसपी पर गेहूं और धान की खरीद को और मजबूत करेंगे। गन्ना किसानों को चौदह दिनों के भीतर भुगतान किया जाएगा। देरी होने पर भुगतान के लिए मिलों से ब्याज वसूल करने करके जो है गन्ना किसानों को ब्याज सहित भुगतान किया जाएगा। पांच हजार करोड़ की लागत के साथ गन्ना मिल नवीनीकरण मिशन के अंतर्गत चीनी मिलों का नवीनीकरण और आधुनिकीकरण जो है वो किया जाएगा। स्थानीय मांग के अनुसार प्रदेश में नई सहकारी चीनी मिल स्थापित करने का वादा किया गया है manifesto में। manifesto में आगे है कि प्रधानमंत्री कुसुम योजना के अंतर्गत किसानों को सोलर पंप दिए जाएंगे। साथ ही किसानों की आय बढ़ाने के लिए सौर ऊर्जा से उत्पन्न अतिरिक्त बिजली को बेचने की उचित व्यवस्था की जाएगी। manifesto में आगे कहा गया है कि निषाद राज बोट सब्सिडी योजना शुरू की जाएगी, जिसके अंतर्गत मछुआरों को एक लाख रुपए तक की नाव साठ फीसदी सब्सिडी पर उपलब्ध कराएंगे। मछली बीज उत्पादन यूनिट स्थापित करने के लिए पच्चीस फीसदी तक की सब्सिडी दी जाएगी।
पाँच हज़ार करोड़ की लागत के साथ अवंती बाई लोधी स्वयं सहायता समूह मिशन शुरू करने का वादा किया गया है, जिसके अंतर्गत पाँच लाख नए महिला स्वयं सहायता समूह बनाए जाएँगे। manifesto की आगे जो बात है वो ये है कि प्रदेश के सभी 18 मंडलों में एंटी करप्शन ऑर्गेनाइजेशन यूनिट स्थापित की जाएगी। लव जिहाद करने पर कम से कम 10 सालों की सजा और एक लाख रुपए के जुर्माने पर का जो है प्रबंध सुनिश्चित करेंगे। आतंकवादी गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए देवबंद में एंटी टेररिस्ट कमांडो सेंटर का निर्माण पूरा किया जाएगा। मेरठ, रामपुर, आजमगढ़, कानपुर और बहराइच में इसी तरह एंटी टेररिस्ट कमांडो सेंटरों का निर्माण किया जाएगा। manifesto में आगे कहा गया है कि सभी ऑटो रिक्शा और जो टैक्सी चालकों का जो है वो उनको आयुष्मान भारत के अंतर्गत पाँच लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा दिया जाएगा। वरिष्ठ नागरिकों को की जो पेंशन है उसको बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपए प्रति माह करने का वादा किया गया है। वहीं दिव्यांगों की पेंशन को बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपए प्रति माह करने का वादा किया गया है। और manifesto की जो इंपॉर्टेंट बात एक और है कि अयोध्या में श्री राम से संबंधित संस्कृति शास्त्र एवं धार्मिक तथ्यों पर शोध के लिए रामायण यूनिवर्सिटी को स्थापित करने का वादा किया गया है। बुजुर्ग संतों और पुजारियों जो पुरोहित हैं उनके लिए योजनाओं जो है उनके विशेष एक गठन किया जाएगा बोर्ड का। दस हजार करोड़ रुपए के निवेश के साथ नोएडा में ग्रैंड फिल्म सिटी का निर्माण पूरा करने का वादा किया गया है। वहीं प्रदेश में शूट होने वाली हिंदी, भोजपुरी, अवधी और ब्रज भाषा ब्रज भाषा की फिल्मों को बढ़ावा देने के लिए दो करोड़ रुपए तक का जो नकद प्रोत्साहन राशि, बिजली सब, बिजली सब्सिडी और जो है टैक्स सब्सिडी दी जाएगी। तो बाकी खबरों के लिए आप जुड़ रहिए द क्विंट और Quint Hindi के साथ।